Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम HTML से रिलेटेड एक और टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें हम एक ऐसा एलिमेंट देखेंगे जिसके थ्रू हम यूजर से इनपुट रिसीव कर सकते हैं हमारे HTML form के अंदर। ठीक है, जिन्होंने पहले वाले सेशंस देखे उन्हें पता है कि हमने इनपुट को ऑलरेडी डिटेल में पढ़ा हुआ है, बट अब जो हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं textarea फील्ड की, है ना, कि textarea फील्ड कैसे यूज होता है, क्या उसके एडवांटेजेस हैं, क्यों हमें वो यूज़ करना होता है, कौन से ऐसे सिनेरियोज है जहाँ पे हमें उसको यूज़ करना होता है। ये सारी सब चीज़ें हम इस पर्टिकुलर सेशन में डिस्कस करेंगे। बट सेशन शुरू करने से पहले जस्ट एक रिकमेंडेशन है कि अगर अभी तक आप लोगों ने पहले वाले सेशन वॉच नहीं किए तो आप पहले उनको देख सकते हो, क्योंकि ये पूरी जो प्लेलिस्ट है एक प्रॉपर सीक्वेंस और सिंक में है, है ना। तो अगर आप सिक्वेंशियली ही इसको फॉलो करोगे तो और भी ज़्यादा ईजी रहेगा ऑनगोइंग टॉपिक को समझना, क्योंकि अभी तो मेनली हम फोकस करेंगे सिर्फ textarea वाले पार्ट पे, बट इससे पहले हमने काफ़ी सारे बटन के बारे में पढ़ा है, बटन एट्रीब्यूट्स के बारे में पढ़ा है, और, और भी जो बेसिक HTML से रिलेटेड थिंग्स है वो सारी कवर की है। ठीक है, तो अभी स्टार्ट करते हैं सेशन। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बेसिक सा कोड लिखा हुआ है और एक एज ए असाइनमेंट आप लोगों के लिए क्वेश्चन है यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करना है। तो जैसा कि मैंने बताया कि हर सेशन के अंदर हम एक क्वेश्चन पुट करेंगे और जो भी उसका करेक्ट आंसर कमेंट सेक्शन में शेयर करेगा उसका नेम भी स्पॉटलाइट होगा अपकमिंग सेशंस में। और आप लोगों के सिंपली बस एक डिस्क्रिप्शन पुट करना है कि जैसे यहाँ का क्वेश्चन क्या है, why do we use draggable attribute in HTML button. ठीक है, तो ये ऑलरेडी हम डिस्कस भी कर चुके हैं, तो अगर आपको इसका आंसर नहीं पता तो आप पहले वो सेशन देख सकते हो और फिर इसको सॉल्व कर सकते हो। इनकेस अगर आपको इसका सॉल्यूशन पता है तो आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में उसको पुट कर सकते हो। ठीक है, और अभी हम स्टार्ट करते हैं मेन लॉजिक। तो यहाँ पे अगर बाकी HTML का कोड देखें तो सिंपल एक हेडिंग हमने लिखी हुई है HTML by tech sharmit name से। ठीक है, तो इसको करते हैं सेव और इसका अगर आउटपुट दिखाएं तो यहाँ पे इस तरह से आएगा HTML by tech sharmit। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें forms के टर्म में हम हर चीज पढ़ रहे हैं अभी तक, तो एक form बना लेते हैं पहले बेसिक सा, और उसके अंदर फिर textarea का यूज करके देखेंगे। तो यहाँ लिखेंगे form, form के अंदर एक इनपुट फील्ड हम रखने वाले हैं, और वैसे इनपुट फील्ड नहीं भी रखेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो है textarea, तो वो भी कहीं ना कहीं इनपुट ही लेने के लिए काम में आता है। तो इसका हम एक्शन डाल देते हैं। एक्शन क्या करेगा, ये ये form जैसे ही सबमिट करेगा कोई तो वो T S P G M ten dot H T M L को नेविगेट होना चाहिए। ठीक है, तो ये हमारा पेज है जहाँ पे form सबमिशन होना चाहिए। इसके बाद में हम यहाँ पे लिखेंगे एक बटन टैग। ठीक है, बटन टैग किस लिए होता है, जस्ट नॉर्मल डेटा सबमिशन के लिए। तो यहाँ पे एक बटन टैग मैं लगा देता हूँ जिसका टाइप रहेगा सबमिट।
ठीक है, और उसका नेम भी दे देते हैं सबमिट, या फिर हाँ सबमिट ही ठीक है, सबमिट फॉर्म। ठीक है, ये हमने कर दिया। इसको करते हैं सेव और रिफ्रेश, तो कुछ इस तरह से हमारे पास आउटपुट आ रहा है। अब हमें बात करनी है किसकी, textarea की, कि textarea होता क्या है। पहला क्वेश्चन तो यही आता है कि textarea क्या है। जब हमें मल्टी लाइन इनपुट किसी भी यूजर से एक्सेप्ट करना होता है तो उस केस में हम क्या यूज करते हैं, textarea. ठीक है, नॉर्मल इनपुट फील्ड में क्या होता है, एक लाइन का या थोड़ा सा आप उसकी लेंथ बढ़ा के भी उसमें डेटा रिसीव कर सकते हो, बट जब आपको मल्टी लाइन प्रोवाइड करनी है, अब मल्टी लाइन कौन से सिनेरियोज में यूज होती है, अज्यूम करो कि आप एक ऐसा फील्ड बना रहे हो जहाँ पे आपको एड्रेस रिसीव करना है, तो हम हमें नहीं पता कि हर यूजर का एड्रेस कितना होगा, है ना। तो उस केस में हम क्या करते हैं, मल्टी लाइन प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो मल्टी लाइन इनपुट से क्या होगा, जितना भी यूजर का एड्रेस है वो प्रॉपरली उस चीज को एक्सप्लेन कर सकता है उस पर्टिकुलर फील्ड में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं textarea बनाना। तो यहाँ पे मैं पहले एक हेडिंग डाल देता हूँ एच टू, ठीक है, या फिर आप चाहो हाँ एच टू, यहाँ हम लिखेंगे textarea, textarea in HTML form. ठीक है, और ये हेडिंग कुछ इस तरह से आपको स्क्रीन पे शो हो रही है, textarea in HTML form. अब इसके बाद में हम एक्चुअल textarea बनाएंगे, तो यहाँ पे आपको लिखना है textarea और इसको करना है इस तरह से क्लोज। ठीक है, अब यहाँ पे हम कुछ भी अगर जैसे जस्ट एक नेम असाइन कर देते हैं इसको, नेम हमने असाइन कर दिया एड्रेस, ठीक है, या कुछ भी आप रख सकते हो, और यहाँ पे हमने इस तरह से रख दिया। तो अब क्या है, यूजर इसमें प्रोवाइड कर सकता है मल्टीपल लाइन, जैसे ये हो गई लाइन वन हमारे पास, ठीक है, ये हो गई लाइन वन, वैसे ही लाइन टू आ सकती है, यहाँ पे लाइन थ्री आ सकती है। तो जैसे जैसे यूजर लाइन पुट करता जाएगा वो आउटपुट यहाँ पे ये चीज एक्सेप्ट होती जाएगी। ठीक है, और वैसे ही अगर हम चाहें तो इसको ड्रैग करके और भी जितना भी यूजर का एड्रेस है उस अकॉर्डिंग वो इसको रिसाइज भी कर सकता है। ठीक है, और जैसे ही डेटा आ जाता है तो वो सबमिट करेगा, और जैसे डेटा सबमिट होने के बाद में वो कुछ इस तरह से सबमिट हुआ, जैसे लाइन वन, फिर ये लाइन टू, लाइन थ्री, ये हमारा डेटा आ गया, क्योंकि गेट मेथड था, गेट मेथड की वजह से हमें ये स्क्रीन पे शो हो रहा है। तो इसको बोलते हैं क्या, textarea. तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है अपने HTML form के लिए, तो हमें पता होना चाहिए कि कैसे HTML form में textarea ऐड करते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि ठीक है, ये तो हमारे पास एक बेसिक सा H, HTML textarea हो गया, बट सपोज हमें यूजर को यहाँ पे कुछ मैसेज भी देना है कि ये मैसेज है और यही वैल्यू आपको यहाँ पे पुट करनी है, तो वो हम कैसे करेंगे? तो उसके लिए हमें यहाँ पे यूज करना होता है प्लेस होल्डर। तो वो कैसे होता है देखते हैं। यहाँ पे मैं करूँगा इसको एक हेडिंग और डाल लेते हैं हम एच टू, Textarea with placeholder in HTML forms, ठीक है। ये करेंगे हम सेव, तो ये हेडिंग आएगी पहले और फिर इसके बाद में हम ऐसा textarea बनाएंगे। तो आपको नॉर्मली लिखना है textarea और यहाँ पे हम लिखेंगे क्या, नेम। नेम हर बार इंपॉर्टेंट है, फॉर एग्जांपल नोट्स के या एड्रेस ही देते हैं, ठीक है, एड्रेस। और यहाँ पे हम लिखेंगे प्लेस होल्डर। तो प्लेस होल्डर में आप वो वैल्यू लिख सकते हो जो भी यूजर से आपको एक्सेप्ट करनी है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं please enter your full address, ठीक है। इतना करके हम इसको कर देंगे सेव और प्रोग्राम को रिफ्रेश, वेब ब्राउजर को रिफ्रेश। तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है please enter your full address, और जैसे यूजर यहाँ पे क्लिक करेगा और जैसे इसको टाइप करने लगेगा तो यहाँ पे आप देख रहे हो वो प्लेस होल्डर हट गया। प्लेस होल्डर हमने इनपुट फील्ड के साथ भी देखा था, तो सेम चीज यहाँ पे भी वर्क होती है। जैसे ही आप यहाँ पे कुछ भी टेक्स्ट वगैरह पुट करोगे तो वो उस अकॉर्डिंग उसको एक्सेप्ट कर लेगा और आपका जो प्लेस होल्डर वैल्यू है वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो सेव करते हैं, सबमिट करते हैं, तो ये कुछ इस तरह से डेटा आ गया। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अगर हमने कुछ भी डेटा यहाँ पे फिल नहीं किया और उसके बाद में अगर इसको सबमिट किया तो क्या होगा, क्या वो प्लेस होल्डर की वैल्यू लाएगा? नहीं, वो कोई default value नहीं है, वो जस्ट एक टेक्स्ट है जो यूजर को शो हो रहा है, जस्ट ये इंडिकेट करने के लिए कि इसका पर्पस क्या है, क्यों हमने textarea बनाया। सेम चीज यहाँ पे भी आप इसको ड्रैग कर सकते हो जितना भी आपको रिक्वायरमेंट हो, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज जो हम देखेंगे वो है textarea with default value, है ना। हो सकता है कि हमें कुछ इस तरह से बनाना है कि अगर यूजर ने कुछ डेटा इनपुट किया तो वो वहां पे वो एक्सेप्ट हो जाए, बट अगर इनपुट नहीं किया तो कुछ default value होनी चाहिए जो सब में सेट हो। तो उस चीज के लिए हम क्या करेंगे, एक और textarea बनाएंगे विद default value. देखते हैं कैसे बनेगा। और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, मतलब ऊपर जब इनपुट फील्ड की बात करते हैं तो वहाँ हम अलग तरीके से default value सेट करते हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है। देखते हैं कैसे। एच टू टैग लिया, यहाँ लिखेंगे textarea, textarea with, okay, यहाँ पे ये नॉर्मल फील्ड बनाना है, textarea with default value, ठीक है। इधर कर देंगे एंटर और यहाँ लिखेंगे textarea, इसको नेम असाइन कर देते हैं। नेम में आ जाता है यहाँ पे एड्रेस और यहाँ पे मैं कर देता हूँ डिफॉल्ट में, या आप नोट्स बना सकते हो इस बार, इसको कर देते हैं नोट्स, ठीक है। नोट्स के बाद में हम यहाँ लिखेंगे This data has been submitted by user without any specific specific notes. ठीक है, तो ये डिफॉल्ट हमने सेट कर दिया कि अगर यूजर ने कुछ भी वैल्यू सेट नहीं करी तो ये डेटा चला जाना चाहिए। तो अगर इसको रिफ्रेश करें तो यहाँ पे आपको दिख रहा है this data has been submitted by user without without any specific notes. तो अब क्वेश्चन आता है कि क्या हम इसको एडिट कर सकते हैं? बिल्कुल, अगर आपको default value use नहीं करनी तो आप इसको सिंपली हटा के टेस्ट लिख सकते हो और इसको सबमिट करोगे तो आपका डेटा जो है वो टेस्ट की तरह सबमिट होगा नोट्स में। वहीं अगर हमने इसमें default value के कुछ भी चेंज नहीं किया और डायरेक्ट सबमिट किया तो वो जो भी आपका default value है वो वहाँ पे सबमिट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमें क्या करना होता है, जब भी textarea क्रिएट करना है तो ये तीन चीजें आप यूज कर सकते हो, जिसमें हमने देखा एक तो normal textarea, textarea with placeholder and textarea with default value. I hope ये वाला पूरा पोर्शन आपको क्लियर हुआ होगा और नेक्स्ट सेशन में हम इससे रिलेटेड और भी टॉपिक डिस्कस करेंगे। बस आ, उससे पहले आपका जस्ट एक रिक्वेस्ट है कि इस चीज़ का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में शेयर करना है। ये ना सिर्फ आपकी हेल्प करेगा इंटरव्यूज प्रिपेयर करने के लिए, बट साथ में बाकी लोगों के लिए भी हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.